असलाम अलेकुम फ्रेंड्स वेलकम तू माई यूट्यूब चैनल इजी मैथ विद इर्फान अमीद है आप सब खेरिये से होंगे ठिक ठाक होंगे आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ midpoint के midpoint किस तरह निकालने class 9 का ये most important question है कि इसमें midpoint हमने किस तरह निकालने होते है question हता है find the midpoint between the pair of points के हमने midpoint किस तरह निकालने सबसे पहले midpoint का formula देखे लिए midpoint का formula क्या है midpoint formula देखे इसका formula है x1 plus x2 divided by 2 y1 plus y2 divided by 2 अब यह x1 x2 y1 y2 असल में है क्या यहां से देखे पहला point x है और दूसरा point y है इसी तरह यहां से पहला point x है और दूसरा point y है इन दोनों को हमने 11 कह देना है और इन दोनों को 22 कह देना है इस तरह नहीं करना है कि यहां से x1 x2 y1 y2 इस तरह नहीं पहला point x का दूसरा point y का यहां से पहला point x का दूसरा point y का अब हम इसमें put कर देते हैं यहां से देखे x1 x1 कितना रहा है 5 divided by 2 इसको हम simplify कर लेते है minus 5 ये plus minus क्या हो जाएगा minus हो जाएगा 7 divided by 2 इसी तरह minus 7 plus minus minus हो गया 5 divided by 2 minus के 7 है और minus के 5 अगर दोनों minus के हो तो हमने क्या करना जमा होता है लेकिन लामत minus की लगेगी ये हो गया minus का 12 divided by 2 इसी तरह ये भी हो गया minus के 12 divided by 2 तो अब हम इसको करते हैं divide तो 2 under 2 और 2 6 ता 12 यह होजेगा minus 6 और यहां से भी आजेगा minus का 6 तो इस तरह easily आप लोग midpoint का formula आप लोग को ज़िया दोना चाहिए formula क्या है x1 plus x2 divided by 2 y1 plus y2 divided by 2 अगर आप channel पर new है और आपने अभी तक channel को subscribe नहीं किया हुआ तो channel को करें subscribe और साथ ही करते bell icon को press ताकि हर आने वाली नई वीडियो का notification आपको मिलता रहे